हेलो एवरीवन, जय श्री राधे। कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। मैं आपका अपने ब्लॉग में बहुत बहुत स्वागत है। तो रात के बज रहे हैं साढ़े आठ, घर का खाना पीना बना चुकी हूँ। उसके बाद देखिए यहाँ पर चिप्स, तो चिप्स मेरे पतिदेव ने भी काटे बहुत सारे, लगभग वन मतलब लगभग मान के चलिए मैंने दस किलो के चिप्स काटे हैं, तो लगभग उन्होंने आठ किलो उन्होंने ही काटे, दो किलो मैंने। तो रात हो गई थी, बस पानी में डाल करके उनको रख दिया था। थोड़ा सा फिटकरी का टुकड़ा ले करके उस पानी में घुमा दिया था ताकि चिप्स जो है खूब सफ़ेद बने। सुबह उठ गई थी साढ़े चार बजे और अभी देख सकते हैं कि चिप्स को उबालने के लिए रख दिया है। तो दो बड़े भगोने चढ़ाए, मतलब एक कुकर चढ़ाया पाँच लीटर का, एक बड़ा भगोना चढ़ा करके। और अभी देखिए वही साढ़े छः पौने सात का लगभग टाइम हो रहा है। और मेरे जैसे जैसे बारी बारी, क्योंकि एक राउंड में तो बॉयल हुए नहीं थे क्योंकि बड़ा बर्तन नहीं है ना ही बड़ी गैस, तो इस वजह से उनको लगभग मुझे पाँच छः राउंड में बॉयल करने पड़े। तो यहाँ पर चिप्स जो है बॉयल हो चुके हैं और अब बज गए हैं सुबह के आठ। तो देख सकते हैं चिप्स सारे लगभग फैल चुके हैं। तो हम और मेरी बेटियाँ मिल करके ये सब फैला देंगे। और बच्चे ना ये छोटे छोटे काम बहुत अच्छे से करते हैं, बड़ा मन लगा के, बहुत मतलब मेरे को बड़ा आराम हो गया। मेरी बेटियों ने ये सब कर डाला तो मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। उसके बाद आ गई थी घर और जितनी देर में चिप्स उबल रहे थे उतनी देर में मैंने क्या किया कि पूरा झाड़ू पोछा कर डाला, घर की पूरी क्लीनिंग की, क्योंकि मेरी बेटियों ने ये चिप्स जो है फैलाए थे, थोड़े बहुत मैंने फैलवाए और बस वापस आई ऊपर से, क्योंकि गर्मी लग गई थी, धूप तेज़ थी, जल्दी जल्दी से थोड़े से कपड़े धुलने थे, नए कपड़े थे तो हाथ से ही धुलना था। हाथ से कपड़े धुलने के बाद फिर उनको फैलाया, फैलाने के बाद नहाना धोना होगा, नहाना धोना करने के बाद फिर बाकी आगे का काम जो खाना पीना बनाऊंगी, क्योंकि होली सर पर है तो घर में काम बहुत ज़्यादा है, साफ़ सफाई का और पकवान बनाने का। तो आज मैं ना आप सबके साथ कुछ ढेर सारी रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, इसलिए भी मैं थोड़ा घर के काम जल्दी जल्दी कर रही हूँ कि मैं सोच रही हूँ कुछ बना करके आप सबके साथ शेयर कर दें, तो आप भी देख लीजिएगा कि कैसे क्या है। तो सिवाय का मैंने ना कोट धुला था, तो कपड़े नए कपड़े मैं कभी भी मशीन में नहीं डालती हूँ, हाथ से ही धुलती हूँ, क्योंकि नए कपड़े हमेशा मशीन में ख़राब हो जाते हैं, उनकी चमक चली जाती है, उनमें जो भी वर्क होता है वो सब ख़राब हो जाता है, तो यही एक कारण है। और बस साढ़े आठ बज रहे हैं, जल्दी जल्दी नहाऊंगी, चाय नाश्ता करेंगे, फिर मैं लग जाऊंगी और बाकी तैयारी में। तो अभी देख सकते हैं कि ना रेसिपी बना ही रही थी, तब तक याद आई कि अरे चिप्स फैले उनको देख के आऊँ। तो अभी वही साढ़े दस ग्यारह का टाइम हो रहा है और चिप्स एकदम लगभग सूख गए हैं। और फिर ये अगले दिन का ब्लॉग है, आप देख सकते हैं कि मैं डांस क्लास भी गई, डांस क्लास से लौट के आई, तब उसके बाद मैंने चिप्स उठाए, तो चिप्स मेरे एक दिन में ही पूरी अच्छी तरह से सूख गए थे, लेकिन फिर भी इनको मैंने दो दिन सुखाया खूब अच्छे से और तल के बच्चों को दिया, क्योंकि बच्चों का बड़ा मन कर रहा था खाने का। फिर यहाँ पर बनाई मैंने एक से एक गजब की गजब रेसिपी बनाई।
chandrakalagujiya बनाई और भी मटरी बनाई और सादा गुजिया बनाई। तो एक साथ तीन रेसिपी यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगी। और साथ ही साथ सबसे बड़ी ख़ास बात ये है कि एक ही डो से मैं ये रेसिपी बनाने वाली हूँ। यहाँ पर देखिएगा, मैं चार कप मैंने मैदा ले लिया है। इसमें लगभग छोटा वन मतलब जितना मैदा है उसी का वन फोर्थ से भी कम घी ले लेंगे। घी को गर्म करके लिया था और इसको खूब अच्छे से मिलाएंगे। जब हमारा मैदा लड्डू बनने लगे फिर उसमें पानी डाल के इस तरह मैदा का डो लगा लेंगे। डो ना कड़क और ना ही ढीला होना चाहिए, मतलब लगभग कड़क ही कड़क होना चाहिए। बिल्कुल ढीला कर देंगे तो आपकी गुजिया अच्छी नहीं बनेगी। यहाँ पर हम बना लेते हैं साटा। साटा बनाने के लिए हमने चार चम्मच मैदा लिया है, चार चम्मच ही मैंने घी लिया है। घी की जगह आप तेल भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जो आपके पास हो वो ले लें। यहाँ पर मावा लिया था, मावा मैंने तीन चार दिन पहले ही बना के रख लिया था क्योंकि मुझे पता था त्यौहार आ रहे हैं तो ज़रूरत पड़ेगी। मावा में मैंने डाल दी पिसी चीनी, तीन चम्मच ड्राई फ्रूट्स डाल दिए हैं। ड्राई फ्रूट्स में नारियल, काजू, पिस्ता, किशमिश ये सब डाल दिया है। साथ ही साथ देख सकते हैं इलायची पाउडर डाला है और इसको खूब अच्छे से इस तरह से मिला देंगे। तो मावा पहले से बना करके रख लिया था तो थोड़ा सा आसान हो गया। बस एक लो लंबा लंबा इस तरह से करके उसकी छोटी छोटी लोई काट लेंगे और लोई काटने के बाद उसकी इस तरह से बड़ी बड़ी रोटी बना लेंगे। रोटी से भी पतला हमें बनाना है। इसके ऊपर हमने लगा लिया है साटा। साटा लगाने के ऊपर इसके ऊपर फिर से हम लगा लेंगे और रोटियां। इस तरह से हमने लगभग सात रोटियां लगाई है साटा लगा लगा के। और साटा जो है नीचे और ऊपर नहीं लगाया जाएगा, इस बात का थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। तो ये साटा लगा लगा कर रोटियों को हमें आपस में चिपका देना। चिपकाने के बाद फिर इसको हमें बेल देना है। बीच में कोई भी गैप, कुछ भी क्रैक्स वगैरह नहीं रहने चाहिए। खूब अच्छे से इसको बेल देना है बराबर। उसके बाद अब ये रेसिपी बनने के लिए हो रही है एकदम तैयार। तो फिर इसको इस तरह से फोल्ड करते चले जाएंगे, फोल्ड करते चले जाएंगे और इतनी आसान, इतनी झटपट बन जाने वाली। थोड़ा सा पानी लगा के बस चिपका दिया है और बस इसको कटिंग कर लेंगे और तेल में सेक लेंगे। तो देख सकते हैं ये mithimathri इतना सबसे बड़ी बात है कि लच्छेदार है तो अंदर तक इसकी चाशनी भी गई है और खाने में, और सबसे बड़ी बात देखने में। तो मेहमान आएंगे तो ज़रूर पूछेंगे कि ये आपने कैसे बनाया। तो बस आप आप भी बता दीजिएगा कि मैंने ऐसे बनाया। तो देख सकते हैं कि ये बन कर के तैयार है। तेल गरम हो चुका था, बस इसमें मैं डाल दूँगी और डालने के बाद इनको धीमी धीमी आंच में हम गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे से सेक लेंगे। तो इतनी ज़्यादा टेस्टी लगेगी, मैंने तो कभी सोचा भी नहीं था। वैसे मैंने बालूशाही वगैरह बहुत बार बनाई है और ये रेसिपी भी मैंने बनाई है। तो देख सकते हैं इस तरह से मीठी या फिर नमकीन आप बना सकते हैं। तो बस इनको इस तरह से फोल्ड कर करके फिर वही डो की वही लोई हमने ले ली है और इसको इस तरह से हल्का हल्का हमें बेलना है, हल्के हाथों से, ज़्यादा जोर नहीं बनाना है क्योंकि आज हम बना रहे हैं एकदम लच्छेदार गजब की स्वादिष्ट कई परतों वाली गुजिया, जो कि आज बनाने वाली हूँ। इस तरह से चारों तरफ से पानी लगा के उसके अंदर स्टफिंग रख देंगे, फिर इस तरह से घोटते चले जाएंगे। तो पहले के ज़माने में जैसे गोट गोट के गुजिया बनती थी ना, बस उसी तरह से इसको भी हमें घोटना है। कुछ भी नहीं है, सिंपल तरीके से फोल्ड करते चले जाइए। आपकी एकदम लाजवाब स्वादिष्ट और देखने में और खाने में स्वादिष्ट गुजिया बन करके हो जाएगी तैयार। तो देख सकते हैं, और साइड में पानी लगाना बिल्कुल भी मत भूलिए भूलिएगा। आँच हो चुकी थी, धीमी धीमी आंच में बिल्कुल हमको इनको डालना है, ध्यान रखिएगा। बिल्कुल भी तेज़ आँच नहीं होनी चाहिए, वरना इसके ऊपर एक बबल जैसे बन जाएंगे। तो बस गुजिया हमारी गोल्डन ब्राउन हो गई है, अब इनको हम हटा लेंगे। और बस देख सकते हैं कि इतनी ज़्यादा लाजवाब रेसिपी बन कर के तैयार हो चुकी है। तो चलिए बढ़ते हैं फिर अगली रेसिपी की तरफ। लोई एक पेड़ा लिया है, उसकी रोटी के बराबर की पूड़ी, मतलब रोटी से थोड़ा छोटा और पूड़ी से थोड़ा बड़ा बेल लिया है रोटी। इस तरह से सांचे में रखेंगे, उसके अंदर स्टफिंग डाल देंगे। स्टफिंग डालने के बाद देख सकते हैं कि हमारी सादा गुजिया बन करके तैयार हो चुकी हैं। अब हम बना लेते हैं चाशनी, क्योंकि हमें जो हमारी chandrakalagujiya है और जो mithimathri है उनमें हमें चाशनी भी लगानी है, इसलिए डेढ़ कटोरी चीनी और डेढ़ कटोरी पानी। तो जितना चीनी उतना ही हमें पानी रखना है। मेजरमेंट आप अपने किसी बर्तन से कर सकते हैं। तो देख सकते हैं कि हमारी चाशनी अभी बन करके तैयार हो जाएगी। इसको चाशनी को हमने बनने दिया है, तब तक यहाँ पर हम बना लेते हैं गुजिया। तो गुजिया हमारी बन चुकी थी, अब बस सेकना ही बचा था। तो इस तरह से एक डो से हमने तीन रेसिपी बनाई है, क्योंकि त्योहारों पे हमारे पास काम समय कम होता है और काम ज़्यादा होता है, इसलिए हमने इस बात को मैंने सोचा क्यों ना ये जो मुसीबत हमारे साथ आ रही कि काम बहुत ज़्यादा है घरों में साफ़ सफाई का और खूब सारे पकवान बनाने का, इसमें मैंने थोड़े तो क्यों ना इस तरह की खास ट्रिक निकाली जाए। तो बस इसमें थोड़ा सा फूड कलर डाल दिया है और देख सकते हैं chandrakalagujiya को इस तरह से थोड़ी देर डिप डिप होने देंगे और पलटते रहेंगे। उसके बाद इनको निकाल के हम अलग रख लेंगे और उसके बाद ये जो mithimathri बनाई थी इनको भी इसी के अंदर डाल देंगे और इनको इस तरह से पलट पलट के अच्छे से इनके अंदर रस जो है चला जाएगा। फिर इनको गार्निश करने के लिए थोड़ा सा हमने पिस्ता पाउडर, पिस्ता को हल्का दरदरा कर लिया था, वो डाल देंगे। इसके ऊपर आप केसर या फिर आप इसके ऊपर रबड़ी डालकर भी खा सकते हैं। जब आपको खाना हो इसके ऊपर थोड़ी सी रबड़ी डालें और आनंद लें। तो ये गुजिया आपको इतनी ज़्यादा स्वादिष्ट लगने वाली लगने वाली है कि आपने कभी सोचा भी नहीं होगा। तो अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट सब्सक्राइब करें, घंटी के बटन को ज़रूर दबाएं और इसी तरह के वीडियो देखने के लिए। तब तक के लिए बाय, टेक केयर, ध्यान रखें अपना।